दोस्ता आज इस वीडियो के बाड़े में आपको देखाऊंगा यह अल्टर स्लिम पिक्चर टीप का अंदर एक अल्टर स्लिम निव किट किस तरह सेट किया जाता है इसको पर आज आपको डीटेल्स देखाऊंगा इसलिए आप सुरू से लास्ताक देखिए ठीक है और दोस् का अंदर वीडियो लिंक में देखे राखा है ठीक है तो आप देख लिए यह जो अल्टर स्लिम का योग है यह स्क्वार्ट टाइप का है ठीक है और नॉर्मल योग जो होता है वो राउंड टाइप होता है तो और यह जो अल्टर स्लिम का पिक्चर टूप अब देखी यह अल्टा स्लिम टाइप होते हैं यह पिछे टीप का जो पीछे साइड बोडी यह बहुत ही पतला होते हैं और जो नॉर्मल पिछे टीप को बोडी वह पीछे बहुत बोड़ा देखा जाता है ठीक है तो यह एक अंतर होते है तो आज यह PC भी आपको फीट करके देखाऊंगा और यह न passé पीसेश्य का साथ जो मिलते है है अब देख सकते हो इसका अंदर एक रिमोर्ट नियू मिलेगा ठीक है और इसका साथ अब देख सकते हैं सोब कुझ है एक AC कोड मिलेगा और AC कॉडे उसका साथ एक audio video input jack और यह पैनल आप देख सकते हो पैनल बॉटम सुइच यह मिलेगा और सेंसर का बोड होता है यह डायरेक्ट लिए दिया गिया है और यह दिखियो होडिजनल भाटिकल का यह यह का और का कनेक्शन वाइर है और अलग-अलग यह speaker connection का वायर sport है, तो ठीक है मैं सबको side cut देता हूँ और आपको pry connection करके देखोंगा यह coil है आप देख सकते हो, यह coil का यह पूराना picture tube है ठीक है और यह red wire और यह blue wire यह original का coil, original coil connection है तो आप देख सकते हो कुंकुं point का साथ connection है यह wire से मैं अलग PCB मैं टेस्ट करता हूँ इसलिए मैं अभी यह coil को नहीं काटूंगा यह wire होता है wire को मैं tape करके side कर देगा ठीक है और उसका बाद यह PCB का साथ जो नौया wire company दिया है इसलिए wire को मैं tape कर लेता हूँ तो यह wire को मैं tape कर दिया और side कर दिया क्यूंकि मैं बाद में picture tube को अलग किसी भी टेस्ट करूंगा तो यह आप cut कर सकते हो तो मैं ST का final anode मैं connection कर दिया सिर्फ ठीक है और दिखे normal सा connection है और यह big neck का base है तो यह picture tube बीग लेक है बीग लेक devenir have picture tube है तो आप आसने से यह normal से connection कर सकते हो और आपका पास e small link base होगा तो आप यह base पूर dash यहाट अप यह small base use कर सकते हो अब देख सकते आप आप or Rainbow base use usually sent space connection किया है अप इस पिक्चर ट्यूप जो निगेटिव होता है ये दिख़्िए निगेटिव यह है ये ये जो सिंसर ह मैं कनेक्शन कार देता हूँ और इसका बाद यह जो होडिजिंटल रवार्टिकल कनेक्शन का वायर है यह नीचे जो पॉइंट यह पीसीवी का अंदर है अब देख सकते हो यह पर मैं कनेक्शन कर देता हूं तो दोस्तों यह जो जैक होता है उल्टा सीधा नहीं लागेगा ठीक है इसका जो सेम सिस्टेम होता है यह सिम तरह कनेक्शन होगा ठीक है तो इसलिए मैं नॉर्मल सा यह जैक मैं लागा देता हूं ए्जैक लागा दिया और रेड़ wanna और फील का पॉइंट है यह अल्षित का प्तिफ़ इसट ब्वली पहाल है और Whight और Black यह वाटिकल का कोईल है यह आप मैं कन्यक्षन कर देखा और केमेरा को थहरा सा सिट कर लेता हूँ यह रैकिसर करके अपको दिखा ऒाऊ ठीक है और एक बात यह सी कोर्ट कन आपनेक्षन देना पड़ेगा क्युंकि यह जो फ्यूस सट है यह सी कोड के कनलेक्षन हुगा ठीक है और picture temple जो डिगर्सिंग कोईल होता है यह जो डिगर्सिंग कोईल पिक्चर כי का यह पर कनेक्शन होगा यह बाद में connection करके तो दुसतों फाइनली यह जो अल्टास्लिम टिवी का PCB है यह मैं connection किया अपको दिखा यह बेस connection किया है और यह GLORIA का connection है ठीक है यह जो चार वायर यह दिखिए यह horizontal भाडिकल यह दोनों कोईल connection में किया है ठीक है और यह मैं normal connection करने का बाद आप screen पर follow कीजिए देखिए इस टाइब screen आता है ठीक है तो दोस्तों आप new board connection करने का बाद screen clear होगा तो आपका डारने का कोई बात नहीं है आप वह पर छोड़ दीजिए तो जब कुछ भी screen पर यह adjusting problem होता है यह आएगा तो आपको यह आपको ध्यान राखना पड़ेगा कि इस तरह आपको adjust करना पड़ेगा फास्ट आप देखिए जो बेस्टा भीसन का जो लिखा है यह उल्टा हो गया ठीक है यह कैस से adjust किया जाता है यह आपको फास्ट देखाऊंगा तो इसलिए आपको देखाता हूं आप ध्यान से देखिए तो मैं set को stop कर देता हूं एक बार अब फास्ट देखिए मैं set को stop कर दिया ठीक है और यह जो यह कोईल है ठीक है यह दिखिए वाटिकल कोईल का दो पॉइंट है यह ब्लैक और हॉइट है यह मैं चेंज कर देगा यह दिखिए मैं ब्लैक का रॉपन कर देता हूं और यह हॉइट कोईल उपन कर देता हूं ठीक है तो हॉइट कोईल को मैं इधर लागा देता हूं सब उल्टा करके ठीक है औ यह नॉर्मल से बात है ठीक है उसका बाद आपको लाइन देखे देखा तो आप पिक्चर पर फालो कीजिए आप स्क्रीन पर फालो कीजिए मैं लाइन दे दिया यह दिखिए गयुमर्फ थिखिए खरेखिए ठीक है और उसका बाद दोस्तों देखिए यह picture adjust नहीं है दो साइट थोड़ा सा gap लागदा है ठीक है इसलिए आपको service mood open करके adjust करना पड़ेगा तो दोस्तों देखिए मेरा पास यह पुराना remote है ठीक है यह चाइना कंपनी के एक remote है आप इस तरह remote यूज़ कार सकते हो और PCB को साथ जो remote मुझे को मिला है यह remote है ठीक है अब देखिए यह जो दो remote का फ़ड़ाक लेकिन यह दो स्थेम remote है यह remote ल दिखा जाता है तो आपको service mood open हो जाएगा लेकिन यह जो remote है यह आप remote है खड़ित करके राखिए क्योंकि इसका अंदर छेद नहीं है और इसका अंदर जो लिखा है अब यह panel connection करके यह panel का minus bottom ठीक है minus bottom और यह remote का display bottom ठीक है आपको देखाता हूं अब आच्छा करके देख लिजिए यह जो display bottom है इसका service mood open हो जाएगा यह एक ट्रिक है एक नामबर माइनस क्या बात है आपको ध्यांद दीजिए panel का minus bottom और remote का display bottom ठीक है यह दोनों एक साथ पूस करगा तो इसका service mood open हो जाएगा और दूसरा जो system है यह जो छेट दिखा जाता है system bottom का नीचे यह छेट पर कुछ भी एक इसको डैबर लेकर पूस करगा तो इसका service mood open हो जाएगा और आपका पास इस तरह रिमूट है तो आप यह स्मूट जो option है यह स्मूट open करगा तो पूस करगा तो service mood open हो जाएगा ठीक तो यह मैं service mood पूस करका दिखाता हूँ देखिए यह पर sensor point है यह पर मैं आपको सामने रगना पड़ेगा और मैं service mood पूस करता हूँ ठीक है यह स्मूट ठीक है फास्ट आप फॉलो किजिए screen पॉर और service mood मैं पूस करता हूँ देखिए जिस टाइम मैं service mood पूस करता हूँ यह सी का साथ साथ screen पॉर एक फिक्टर लेका आ जाता है देखिए यह फिक्टर लेका और दूसरा बार जब service mood पूस करूंगा तो एक चार्ट आ जाता है ठीक है यह दिखिए यह चार्ट आ जाता है ठीक है यह दिखिए जो फास्ट अप्शन है BW balance एक्षिल यह जो होता है black and white adjust ठीक है और यह जो रिमोट होता है यह रिमोट होता है यह एक दो तीन चर पांच छोई साथ आर नौई दास यह अप्शन होता है तो मैं फास्ट यह ओन अप्शन करता हूँ आप स्क्रीन पर फाल यह दिखिए इस टाइब ऑप्शन आ जाता है ठीक है एक्चॉली यह जो अप्शन यह अल्टा स्लीम टीबी सेट करने के लिए यह अप्शन आपको बहुत फायदा होगा और यह अप्शन अब कर सकते हो सार्विस मोट ओबन कर सकते ठीक है तो ठीक है तो जो black and white हो गया इस इसलिए आप वीडियो ले कर सकते हों तो ठीक है मैं वीडियो ले कर दिता हूं थो लेकिन के दिखिए अब करता हूं इसलिए मैं तले आपको दोबार पुर्ष्ट करना पड़ेगा ठीक है जब मैं दोबारा पुस्ट करता हूं यह नॉनर्मल हो जाता है ठीक है आपको धीरे से सम्झने के लिए को सिस्ट करता हूं कि तो इसलिए आप यह जो टीबी रीमोट का एवि उप्सन होता है अब वह क्लियर करके देखने बिज़िस करता हूं अब धिरे से दिखिए यह तीबी अफीव औप््सन पुस्ट काने का बाद यह अभे हो गया और उसका बाद दुबर मैं पुस्ट करता हूं यह एभी 2 हो गया ठीक है तो दोस्तों एक बाद ध्यान देजिए यह PCP का जो पीछे साइट जो अप्शन होता है यह भी 1 का अप्शन है ठीक है और यह जो कोड में अपन करके राखा यह भी 2 का अप्शन है ठीक है यह आप यह पॉइंट पर कनेक्शन कर सकता है यह TV TV यह भी 2 हो जाता है ठीक है तो दोस्तों उसका बाद आपको और एक चीस देखाता हूं देखिए यह TV भी बोटम है इस वारा बंगलादेश का भीवर हो सकता है तो यह TV भी बोटम पूस्च कोरने का बाद आपको देखिए और टो आप्शन आना चाहिए लेकिन और टो करता है तो इसलिए आपको जो देखा हाँगा अब देखिए लिता हो सिर्ग को थौग करने का बाद आपको बात आती हूं कि यह जो service mode option को दोबड़ आपको push काना पड़ेगा तो दोबड़ मैं push किया और उसका बाद remote का one option push करता हूँ यह one chat है, f1 जो chat है और two option push करता हूँ यह two chat है और three option push करता हूँ, three chat है और three option, sorry three option है और four option push करता हूँ यह चार number chat है और five number option push करता हूँ तो दोस्तों देखिए ये 5 नमबर अप्शन फर्जू है अब ध्यान दीजिए देखिए A V 2 0 है और T V 0 है Sorry A V 2 1 है और T V 0 है अब देख लेजिए ठीक है तो अब ये जो 1 है एक्चली 1 A V 2 1 ये मैं 1 option को on करके रखा है ठीक है और T V 0 option है ये मैं on करूँगा किस तरा on करूँगा आपको देखाता हूं ये दिखिए ये जो remote है remote का volume plus option जो होता है ये push करने का बाद वो TV option on हो जाएगा तब screen पर follow कीजिए screen को मैं जूम कर दिया और volume bottom push करता हूं ठीक है volume plus देखिए 0 option 1 हो गया और उसका बाद देखिए आपको देखाऊंगा ये TV का जो service mode option is mode option ये मैं close कर देता हूं ठीक है मैं push करूँगा और screen पर follow कीजिए दिखिए normal सा हो गया तो जब ये हो गया तो ये TV option है आपको देखाऊंगा clear करके ये TV option data option होता है ये मैं push करूँगा ठीक है पूस करने का बाद ये देखिए ये option मैं push करूँगा देखिए इसका auto option आ गया ठीक है जब auto option आ गया आपको clear करके देखने के कोशिश करता हूं अब ध्यान से देखिए मैं TV AV bottom push करता हूं देखिए ये देखिए ये AV1 दो बाड़ा मैं push करता हूं ये AV2 और तिसरा बाड़ा मैं push करता हूं ये auto option आग ये auto है ठीक है ये auto पर अब इस time जब service mode open करेगा ठीक है इस time इसका service mode open करेगा ये as mode है ठीक है अब देखिए ये as mode है service mode service mode open करेगा मैं service mode push करता हूं और screen portfolio कीजिए देखिए सुनो आ गिया ठीक है तो आपको clear नहीं आएगा ठीक है तो इसलिए मैं video option choose करता हूं ये TV भी bottom push करके ये देखिए video option आ गिया ठीक है और एक video play कर लेता हूं अब थोड़ा सा रूकी है मैं video play कर लेता हूं एक video play कर लिया ठीक है और ये picture देखिए उपार नीचर बहुत छुटा है और left और right side बहुत छुटा है तो इसलिए ये एक cinemas को picture है तो मैं full screen एक picture set कर लेता हूं ये देखिए ये full screen picture है अब आच्छा करके देखेगा तो आपको पाता चाल जाएगा ठीक है और ये इसका जो left right side ये gap है तो इक क्या ऐसे adjust किया जाता है तो दोस्ता आप देख सकते हैं मैं factory mode open करके राखा है ठीक है तो आपको remote लेकर देखाता हूं ये remote का ये जो same system है ये ये ब्लू bottom का उपर ये service mode है ये मैं पूस्ट करूंगा और इस screen पर फॉलो किजिए देखिए actually factory remote open है मैं service mode remote से पूस्ट करता हूं देखिए जब मैं पूस्ट किया इस पर एक चाट आ गया ठीक है और उसका बाद remote का अब दो number button पूस्ट किजिए जब मैं दो number bottom पूस्ट किया तो ये जो चार्ट होता है actually ये ultra slim picture tip setting करने का ये option है ठीक है आप ये आच्चा के ध्यान से देखिए ये option है ठीक है तो ये जो age w id wide ठीक है actually horizontal wide है दोनों side के adjust करने का लिए जो option है तो इसलिए मैं remote का ये दिखिए ये remote का मैं volume button पूस्ट करके ये दोनों side ये दिखिए दोनों side मैं adjust कर लेता हूँ ये दिखिए दोनो side full हो गया ठीक है तो तब भी आपको देखाता हूँ मैं थोड़ा सा डाउन करके ये दिखिए दोनो side का मैं down कर लिया ये दिखिए दोनो side का gap हो गया actually ये जो setting है आप उपर और नीचे ये जो कुना होता है ये आप adjust कर सकते हो किस कुन सा ही सब से अब adjust कर सकते हो आपको देखाता हूँ देखिए ये जो chart है ठीक है अब आच्छा करके देख लेजिए ये दिखिए ये change हो जाता है ठीक है और उसका बाद age w id मैं select किया और उसका बाद इसका जो size दोनो side left और right size ये मैं select कर देता हूँ इसका उपर का जो point है वो जो corner का point है वो gap है ठीक है इसलिए मैं remote का volume मेरा हाथ एक हाथ पर remote है ये volume plus और ये channel का plus minus है ये उपर नीचे आप कर सकते हो और ये volume plus minus से आप इसका value of change कर सकते हो ठीक है तो इसलिए मैं दिखिए टॉप ये top जो option है टॉप का जो corner ये थोड़ से gap ह इसलिए मैं यह चेंज करने के देखिए जह मैं वोल्यम प्लास पुस्ट करता हूं यह चेंज हो जाता है उसका बात दोके दोस्तों देखिए यह BTM ठीक है यह नीचे वाला कॉर्णर में चेंज करके आपको देखाता हूं ठीक है वीडियो स्टॉप हो गया है दोबरा मैं प्लेइ कर देता हूं देखिए नीचे जो और होता है यह मैं चेंज करता हूं यह दिखिए रिमोट का माईनस एपसिन चेंज करके आप देखिए यह थोड़ा सा चेंज हो गिया और उसका बाद जो उपर बाला जो अप्सन होता है यह थोड़ा सा मैं बाला देता हूँ ठीक है तब देख सकते हो यह पिक्चर एजस्ट हो गिया तो इस तरह आप सर्विस मूट ओपन करके एजस्ट कर सकते हो और आप उपर नीचे भर्टिकल का जो हाइट को है यह आप एजस्ट करने के लिए आपको मैं देखाऊंगा यह द दिखिए यह ओन ओप्सन है और इस पर दिखिए भी साइज, भी पोजिशन, भी लाइन यह आप एजस्ट कर सकते हो तो मैं भी साइज़ आज़स्ट करके आपको देखाता हूँ इसलिए मैं चैनल का माइनस बॉटम पूस्ट करता हूँ देखिए भी साइज मैं तो इस तरह आपको एड़ेस्ट करना पड़ता है तो दोस्तो आरह एक बात आपको बात है जो CRT नॉर्मल PCB और आल्टरस्रीम PCB का जो आंतार है वो वीडियो आप देखेगा तो आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा तो मैं इसका फार्टिकल साइज में एड़ेस्ट किया है और दोस्तो यह PCB जो आप देख रहे हो यह PCB एड़ेस्ट करने के लिए आपका कुछ प्राब्लेम होगा तो आप मुझे को जो कमेंट कीजिए मैं आपको एंसर देने का कुछिस करूंगा और एक बात तो दोस्तों मैं सार्वेस्ट मूट उपन करके कैसे सब्सक्राइब करने बात चाहिए इस अोपर आपको देखा जा कुछ आर्टाश्ट अप्रीस्टीऽ भी होते है जो इस पर सार्वेस्ट अप्सें च्छरएअ आप एड़ेस्ट कर सकते हो कि यह पूजिशन पर दो पीशेट देखा जाता है ठीक है वह दो पीशेट यह जो यह स्ट्रेस्ट सिक्षन होता है यह सेक्षन के अड़ेस्ट किया जाता है ठीक है वह दो पीशेट आप घुमा के अड़ेस्ट कर सकते हो ठीक है दुस्तर